Hi friends, welcome to Mydvija. क्या आप breastfeeding करने वाली मम्मा हो और आपको निपल में दर्द हो रहा है? तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। हम उस वीडियो में वो सारे घरेलू नुस्खों के बारे में बात करेंगे जिससे आप आपका nipple pain बहुत हद तक कम कर सकते हो। nipple pain क्यों होता है उसके बारे में हम लोग अलग से वीडियो कर चुके हैं, वो वीडियो मैं यहाँ पर लिंक कर रही हूँ। कुछ बहुत ऑब्वियस रीज़न जिसकी वजह से आप लोग आपका nipple pain कम कर सकते हो, एक है बच्चे को राइट लैचिंग करवाना। मतलब बच्चे के मुंह में सिर्फ निप्पल नहीं होना चाहिए, निप्पल के साइड का ब्राउन एरिया भी होना चाहिए। बच्चे का लैच डीप करने के ऊपर काम करो। बच्चा प्रीफरेबली आपकी तरफ फेस होना चाहिए, तो इससे आपका लैच अगर ठीक हो गया तो nipple pain काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं श्रेया मेरा लैच भी ठीक ही है फिर भी मुझे निप्पल में दर्द हो रहा है, तो हम लोग क्या-क्या रेमेडीज़ कर सकते हैं। एक बहुत वंडरफुल रेमेडी है जो आप लोग ट्राई कर सकते हो। बैठ के बच्चे को फीड मत कराओ, रिक्लाइनर पे बैठ के बच्चे को फीड कराओ। जैसे ही आप रिक्लाइनर पे चले जाओगे बच्चे को एक, अ, पोजीशन मिल जाता है जहाँ पे बच्चा खुद होके जाके ब्रेस्ट पे जाएगा, तो वो लैच बहुत कंफर्टेबली हो जाता है और उसमें nipple pain कई बार कम हो जाता है। दूसरा चीज़, try to change the hold of your breast. अगर आप कैची में ब्रेस्ट को पकड़ रहे हो तो सी होल्ड ट्राई करो, अगर सी में होल्ड पकड़ रहे हो तो लोग वर्टिकल वी ट्राई करो, पिंच ट्राई करो, तो थोड़े थोड़े अलग अलग पोजीशंस ट्राई करो, तो उससे आपका breastfeeding में जो nipple pain हो रहा है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। थर्ड थिंग, अगर आपको लग रहा है कि श्रेया मैंने जब बच्चे को लिया तभी दर्द नहीं होता है, जैसे ही मैं ब्रेस्ट छोड़ देती हूँ मुझे दर्द होता है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपने ब्रेस्ट छोड़ने के बाद बच्चा फिसल के निप्पल पे आ रहा है। तो preferably throughout breastfeeding आप ब्रेस्ट को पकड़ के रखो, तो बच्चे के मुंह में प्रॉपरली ब्राउन एरिया रहेगा at least for initial 15-20 days, जब तक लैच बहुत अच्छे से सेट नहीं हो जाता। फोर्थ रेमेडी, अगर आपको लगता है कि बच्चा लैच करते वक्त आपको दर्द हो रहा है, you have to discontinue breastfeeding. Discontinue कैसे रेमेडी है, बहुत इंपॉर्टेंट। फर्दर इंजुरी नहीं होने देना, ये भी रेमेडी का ही तो हिस्सा है। तो आपको डिसकंटिन्यू करना है लैचिंग, ये बहुत ज़रूरी ट्रिक है। थर्ड थिंग, आपको गुनगुना पानी लेना है, उसमें एक कप गुनगुना पानी है, उसमें आपको आधा चम्मच नमक डालना है। ये पानी को हिला दो, आपका वाटर तैयार हो गया। फिर निप्पल पैड, जो use and throw nipple pad मिलता है सर्क्यूलर कपड़े का, वो ले लो। अगर वो नहीं है तो कोई भी क्लीन कॉटन का मलमल का कपड़ा ले लो। उसके ऊपर आपको ये पानी पोर करना है। फिर आपको ये वाला जो कपड़ा है वो 15 मिनट के लिए आपके निप्पल के ऊपर रखना है। फिर 15 मिनट के बाद ये निकाल दो। एक 5 मिनट के लिए ब्रेस्ट को एयर ड्राई होने दो और फिर continue with your schedule. It's a very very important remedy. इससे आपके निपल पे जो सेंसिटिविटी पेन हो रहा है या जनरल पेन हो रहा है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। Next remedy, avoid non nutritive breast feeding. Observe करो बच्चा जब भी सक कर रहा है क्या वो तभी गिट रहा है? अगर गिटने का एक्शन बंद हो गया मतलब नॉन न्यूट्रिटिव सकिंग चालू है तो वो आपको कंपलसरी बंद करना है। नेक्स्ट रेमेडी, थोड़ा सा खुद का दूध एक्सप्रेस करो और अपने निप्पल और निप्पल के साइड के एरिया में लगा दो। फिर उसको ऐसे ही खुला रखो 10-15 मिनट के लिए, उसको सूखने दो और फिर आप ब्रेस्ट को क्लोज कर सकते हो। ब्रेस्ट मिल्क में बहुत सारी हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है तो वो बहुत जल्दी आपके निप्पल को हील कर देगी। ये रेमेडी किसी ने मुझे भी बताया था जब मेरी डॉटर हुई थी, बट किसी ने मुझे ये नहीं बताया था कि ब्रेस्ट मिल्क लगा के 15 मिनट के लिए खुला भी रखना है। मैं तो ब्रेस्ट मिल्क लगा देती थी, फिर निप्पल क्लोज कर देती थी, फिर वेटनेस की वजह से निप्पल और डैमेज हो गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है जो आप लोग याद रखो। Next important trick that you have to remember, apply petroleum jelly. Petroleum jelly या नेचुरल शिया बटर या Mydvija का निप्पल सॉफ्टनर्स। इनफैक्ट Mydvija के 50 ऑड प्रोडक्ट्स है एक्सपेक्टिंग मदर और बेबी के लिए जो हम लोग खुद घर पे बनाते हैं, जिसमें से एक है निप्पल सॉफ्टनर। वो अगर आप लोग नाइन्थ मंथ से ही लगाते हो तो आप लोग के निप्पल्स बहुत ज़्यादा अच्छे स्टेट में रहते हैं। So you need to work on it. Last thing, अगर आपको ऑब्जर्व होता है कि आपकी निप्पल इन्वर्टेड है, अंदर है, निप्पल का शेप थोड़ा सा अलग है, तो फिर आप लोग को ध्यान देना है कि आप प्रेगनेंसी में ही निप्पल पुलर, निप्पल के एक्सरसाइजेस होते हैं, निप्पल बाहर लाने के बहुत सारे ट्रिक्स होते हैं, वो आप लोग प्रेगनेंसी में ही सीख लो, so that your post delivery journey बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और पीसफुल हो सकता है। श्रेया, हम लोगों ने ये सब कर दिया फिर भी निप्पल का दर्द कम नहीं हो रहा है, दैट मीन्स आपको लैक्टेशन एक्सपर्ट की ज़रूरत है। मैं Shrreya Shah, I am a lactation expert, I am available live Pimpri, Pune, Mumbai and I am available online for female from all over the world. अगर आपको हेल्प चाहिए तो do get in touch with us through W W W dot Mydvija dot com. अगर आपको beyond two days three days फिर भी दर्द कम नहीं हो रहा है तो फिर आपको लैक्टेशन एक्सपर्ट के पास जाके मिलना है। वो ऑब्जर्व करेंगे क्या लैच ठीक है, क्या बच्चा न्यूट्रिटिव breastfeeding कर रहा है, क्या आपको लैचिंग का या ब्रेस्ट होल्ड का कोई पोजीशन सिखाने की ज़रूरत है, और क्या हम लोग को बच्चे को सिखाने की ज़रूरत है कि breastfeeding कैसे लेना चाहिए। So you need an expert at those moments जो आपको एक्चुअली हेल्प करेंगे। शायद निप्पल पर दर्द हो रहा है तो क्या हम लोग फार्मूला मिल्क दे सकते हैं? No, never, don't get into that mistake. अगर आपका मिल्क फ्लो बहुत अच्छा है तो इंश्योर करना है कि आपको बच्चे को breastfeeding ही देना है।
अगर बहुत ज़्यादा दर्द हो तो आप लोग निपल शील्ड का हेल्प ले सकते हो और which is called as nipple protectors, जो बहुत ईजीली आपको मार्केट में या मेडिकल स्टोर में मिल जाएंगे। आप उसको निपल पे लगा के फीड कराओ ताकि आपका मिल्क फ्लो मेंटेन रहे और साथ में आप ये सारे रेमेडीज़ करते रहो जिससे आपके निपल भी हील हो जाए और उसके साथ लैच पे भी काम करो। तो ये तीनों चीज़ें अगर आप लोग ट्रायंगल में काम करते रहोगे तो बहुत जल्दी आपका nipple pain काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। All the best mother, you deserve a peaceful motherhood. Thank you so much for watching this particular video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और कमेंट करके हमें बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much all of you. Have a great time and bye.